तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को उताने वाला हूं कि अगर आप लोग भी विंडोज 11 के अंदर में किसी भी अप्लिकेशन को अनिस्टॉल करना चाहते हो तो वह किस तरीके से कर सकते हो तो बिना टाइम गवाए चली वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले आप लोगों क्या करना भाई यहां पर एक विंडोज का आइकन दिख रहा है स्टार्ट करके ठेक है इसके ऊपर में आप लोगों को क्लिक कर देना है उसके बाद यहां पर ही आप लोगों को सेटिंग का एक ओप्शन दिख जाएगा ठीक है अब यहां पर आप लोगों को क पर क्लिक कर देना है जैसे एक क्लिक करोगे तो जितने भी एप्लिकेशन आपके इसमें जो है वो इंस्टॉल होंगे वो सारे आ जाएंगे ठीक है या तो आप सर्च करके भी कर सकते हो हो फॉर एक्जामपल देट मैं यहां पर सर्च कर लेता हूँ एच से ठीक है तो एच नाम के जितने भी अप्लिकेशन से वह आ गए जैसे कि मैं माली यह वाला हैंडब्रेक करके अप्लिकेशन इसे जो है अनिस्टॉल करूंगा तो क्या करना आप लोगों को सिंपली यहां प आप से पूछेगा दिस एप एंद एनफो विल वियानिस्टॉल मतलब इससे रिलेटेड जोभी इंफो होगी वह रनिस्टॉल हो जाएगी जो भी आपका फोलडर वगएरे बना होगा इसका वो सब डिलीट हो जाएगा तो यहां पर आपका इस करोगे यहां पर आपका जो है handbrake वाला वो जो है अनिस्टॉल हो जाएगा तो इस तरीके से काफी असानी से आप लोग अपनी किसी भी अप्लिकेशन को अनिस्टॉल कर सकते हो और जो एक्स्ट्र अप्लिकेशन से उसे आप लोग सर्च भी वहाँ पर कर सकते हो सर्च बार में आयोब दोस्तों यह वीड